हलो दोस्तो, वेलकम टू माई चैनल नीतू क्रियेटिव कॉर्णर फ्रेंड्स आज हम अपने क्राफ्ट में अपने गार्डेन की कुछ रखडियां, कागज की टुकडे और थोड़ी सी बॉल पूटी से क्राफ्ट बनाएंगे इसके लिए हम सबसे पहले बॉल पूटी का डू तयार करेंगे बॉल पूटी का डू हम पानी की हेल्प से तयार करेंगे हम थोड़ी सी बॉल पूटी में थोड़ा थोड़ा करके पानी मिक्स करेंगे और उससे बॉल पूटी का डू तयार करेंगे इसमें हम किसी भी तरह का glue mix नहीं करेंगे मैंने अपने हर वीडियो में आपको ball puti का डो कैसे बनाते हैं बताया है और मैंने इसके लिए एक separate वीडियो भी बना के रखा है आपका डो अगर अच्छी तरह से बनेगा तो आप जो craft बनाएंगे उसमें किसी भी तरह का cracks नहीं आएगा तो friends हमारा ball puti का डो बनके तयार हो गया है तो अब हम इसे craft बनाएंगे आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा आपको इस वीडियो में कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आप मुझे comment section में comment कर सकते हैं मैं आपके comment का reply जरूर दूँगी हम glue gun की help से लकडियों को चिपका लेंगे अगर आपके पास glue gun नहीं है तो आप fabric all या bono fix या कोई भी glue से आप इसे चिपका सकते हैं ये बहुत ही आसानी से चिपक जाता है हमने सारे स्टिक को चिपका कर एक बेंच तयार कर लिया है तो अब हम एक चाट पेपर लेंगे और उसे इस पर रखके कट कर लेंगे कट करने के बाद हम बॉल फूटी के डो से इसके चारो साइट को कबर करेंगे एक कटोरी में चार चमच बॉल पूटी ले और थोड़ा सा पानी मिक्स करके घोल तेयार करें आप इसमें थोड़ा सा फैबिकॉल भी मिक्स कर सकते हैं मैंने यहाँ पे फैबिकॉल मिक्स नहीं किया है हुआ है कर दो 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 झाल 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 झाल